Delhi Capitals और पंजाब किंग्स के बीच आईपीएल दो हज़ार बाईस का बत्तीसवां मुकाबला खेला गया, जहां पर दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने मयंक अग्रवाल और शिखर धवन की सलामी जोड़ी मैदान पर उतरी। मयंक अग्रवाल और शिखर धवन ने टीम को अच्छी शुरुआत जरूर दी, मगर टीम का स्कोर तैंतीस रनों तक पहुंचा ही था कि शिखर धवन ललित यादव की गेंद पर ऋषभ पंत के हाथों कैच आउट हो गए। शिखर धवन महज नौ ही रन बना सके। टीम के खाते में दो ही रन जुड़े थे कि मयंक अग्रवाल भी चौबीस रन बनाकर आउट हो गए। आज बेरिस्टो और लिविंगस्टोन से टीम को एक बड़ी उम्मीद थी, लेकिन बेरिस्टो नौ और लिविंगस्टोन दो रन बनाकर आउट हो गए। निचले क्रम में हालांकि जितेश शर्मा ने बत्तीस रनों की पारी जरूर खेली। इसके अलावा शाहरुख खान बारह, कगिसो रबाडा दो, नेथन एलिस शून्य, राहुल चहर बारह, अर्शदीप सिंह नौ और वैभव अरोड़ा दो ही रन बना सके। और पंजाब किंग्स की टीम निर्धारित बीस ओवरों में दस विकेट गंवाकर एक सौ पंद्रह रन ही बना सकी। एक सौ सोलह रनों के लक्ष्य का पीछा करने दिल्ली कैपिटल्स की ओर से पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर की सलामी जोड़ी मैदान पर उतरी। दोनों ने ही तेजी से रन बनाए। आपको बता दें कि चार ओवर के खत्म होते होते दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर अंठावन रनों तक पहुंच गया था, लेकिन पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर यही नहीं रुकने वाले थे। दोनों ने तेजी से रन बनाए और टीम का स्कोर छह दशमलव तीन ओवर तक तिरासी रनों तक पहुंच गया। लेकिन इसके बाद राहुल चहर ने पृथ्वी शॉ को नेथन एलिस के हाथों इकतालीस रन के निजी स्कोर पर आउट करवाया। पृथ्वी शॉ के आउट होने के बाद सरफराज खान को बल्लेबाजी के लिए नंबर तीन पर भेजा गया, लेकिन इसके बाद पंजाब किंग्स की टीम दिल्ली कैपिटल्स का और कोई विकेट नहीं गिरा सकी। आपको बता दें कि डेविड वार्नर ने तीस गेंदों पर साठ रनों की तूफानी पारी खेली और अपने बल्ले से विजयी चौका लगाया। दिल्ली कैपिटल्स ने इस मुकाबले में पंजाब किंग्स को नौ विकेट से हरा दिया। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। साथ ही क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।